हाय गाइस, कैसे हो? आशा करता हूँ लॉकडाउन के दौरान आप सभी घर पे हैं और सुरक्षित भी है, है ना? तो चलिए इस बीच कुछ सीखते हैं। NSDL pan card application के लिए ऑफलाइन फॉर्म कैसे भरते हैं। ऑफलाइन फॉर्म भरने के बाद आपको ऑनलाइन फॉर्म भी भरना पड़ेगा और डॉक्यूमेंट अपलोड भी करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट से याद आया, अगर आपके पास या फिर आपके क्लाइंट के पास या फिर कस्टमर के पास कुछ भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो उसके लिए कौन सा फॉर्म भरेंगे, ओके? लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ ऑफलाइन फॉर्म ही भरना सीखेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से वीडियो को जो है शुरू कर लेते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजू और आप देख रहे हो i-tech hindi. वीडियो शुरू करने से पहले मेरे आपसे है एक छोटी सी गुजारिश, अगर आपने अभी तक हमारे i-tech hindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आप रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन देख सकते हो, आपको उसके ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना है और साथ ही दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक करके उसे ऑन कर देना है ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच जाए। और अगर आप में से कोई टिकटॉक यूजर है, टिकटॉक देखते हो, तो मुझे टिकटॉक पर भी आप फॉलो कर सकते हो। टिकटॉक आईडी आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू कर लेते हैं। NSDL pan card service के लिए ऑफलाइन फॉर्म कैसे भरा जाता है, तो आप यहाँ पे देखेंगे मैंने एक फॉर्म भर के रखा है। तो सबसे पहले आपको दो फोटो लगा देना है, एक राइट साइड में और एक लेफ्ट साइड में। उसके बाद असेसिंग ऑफिसर एओ कोड, चार चीज़ें आपको दिखेगा, area code, AO type, range code और एओ नंबर। एरिया कोड जो होता है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज होता है। ये जो कोड है ये जोरहाट डिस्ट्रिक्ट का है। अगर आप जोरहाट डिस्ट्रिक्ट से नहीं हो तो ये कोड आपके लिए नहीं है, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप एक पेन फॉर्म कलेक्टर हो, मतलब पेन फॉर्म कलेक्ट करते हो, तो आपके लिए ये ज़रूरी नहीं है। अगर आप एक एप्लीकेंट हो, आप एक कस्टमर हो, तो आपके लिए भी ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर आप एक एजेंसी हो, आपके ब्रांच है, आपके ब्रांच कोड है और आप खुद ऑनलाइन करते हो, तो आपके लिए ये ज़रूरी है। अब सवाल ये है कि ये कोड आपको मिलेगा कहाँ। पहला तरीका, आप गूगल में जा करके असेसिंग ऑफिसर कोड टाइप करेंगे, AO code search for PAN NSDL, आपको इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आप देख सकते हो A B C D E F। आपके जो डिस्ट्रिक्ट है, अगर आप गोलाघाट के हो तो आपके अल्फ़ाबेट जी होगा और आपको जी पे क्लिक करके आप यहाँ से देख सकते हो गोलाघाट का एरिया कोड कौन सा है। और दूसरा तरीका ये है, ऑनलाइन पेन एप्लीकेशन करते हो तो आप लॉगिन मैनेजर पे जब अप्लाई करेंगे, अपने स्टेट सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करेंगे और एरिया कोड को सिलेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिग्नेचर भर देना है कस्टमर का। उसके बाद और एक सिग्नेचर आपको क्रॉस में लगा देना है क्लाइंट का, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो नंबर वन एप्लीकेंट मेल है तो श्री लिखेंगे और अगर फीमेल है तो श्रीमती पे टिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे सरनेम, लास्ट नेम, तो यहाँ पे आपको लास्ट नेम एंटर करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट नेम, तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम एंटर करना है और एप्लीकेंट का अगर मिडिल नेम रहेंगे तो आपको यहाँ पे मिडिल नेम एंटर करना है, मतलब यहाँ पे लिखना है आपको, ठीक है। और उसके बाद दो नंबर पे आप देखेंगे यहाँ पे एप्लीकेंट का पूरा नाम आपको लिखना है। उसके बाद तीन नंबर पे आपको नो कर देना है। चार नंबर पे आप देखेंगे मेल है तो मेल पे टिक करेंगे, फीमेल है तो फीमेल पे टिक करेंगे, अदरवाइज टीजी है तो टीजी पे टिक करेंगे। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। उसके बाद फादर्स नेम को भरना है। ध्यान रखिए फादर्स नेम को ही भरना है, ठीक है। सबसे पहले लास्ट नेम को एंटर करेंगे ऊपर वाला हिस्सा में और उसके बाद फर्स्ट नेम, उसके बाद मिडिल नेम है तो यहाँ पे मिडिल नेम भी भर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे फादर्स पे टिक लगा देना है। उसके बाद सेवन नंबर पे आप देखेंगे यहाँ पे आपका कॉम्प्लीट एड्रेस भर देना है। एड्रेस कैसे फिल किया आप देख लीजिए। सबसे पहले पहला जो टू डिजिट है मैंने नंबर एंटर किया हूँ, मतलब लिखा हूँ, आप कोई भी नंबर यहाँ पे भर सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे मैंने अपना नाम लिखा हूँ, क्योंकि ये pan card मेरे ऑफिस में ही, मेरे सेंटर में ही मुझे मंगवाना है, तो मैंने अपना नेम यहाँ पे एंटर कर दिया हूँ। आप चाहे तो क्लाइंट के फादर्स के नेम भी एंटर कर सकते हो या फिर खुद के एड्रेस में मंगवाना चाहते हो तो खुद का नाम यहाँ पे आप एंटर करेंगे या फिर दुकान पे एंटर करेंगे। लेकिन ध्यान रखें पहले टू या थ्री डिजिट का नंबर एंटर करेंगे, उसके बाद स्पेस दे करके आप अपने नाम या फिर सेंटर का नाम लिखेंगे। उसके बाद विलेज का नेम लिखेंगे, उसके बाद पोस्ट ऑफिस का नेम लिखेंगे। ध्यान रखें ये दो नेम जो है वो सेम नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये तो सेम ही है, लेकिन मैंने पहला वाला में नागाढोली तिनाली लिखा हूँ और पोस्ट ऑफिस में सिर्फ नागाढोली लिखा हूँ। उसके बाद सब डिवीजन हमारे यहाँ का तितावर, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट भर दीजिए, उसके बाद स्टेट पिन नंबर काउंट्री का नेम लिख दीजिए। इसका दूसरा पेज भी है, दूसरा पेज में उसके बाद आठ नंबर पे आप देखेंगे एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, यहाँ पे आप रेसिडेंट टिक करेंगे। उसके बाद नौ नंबर पे आप देखेंगे काउंट्री कोड, मतलब नाइन वन करके मैंने यहाँ पे एंटर किया हूँ, आप भी कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर, खुद के एड्रेस पे मंगवाना चाहते हो तो खुद का मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, या फिर कस्टमर के एड्रेस में भेजना चाहते हो कस्टमर का मोबाइल नंबर, ठीक है। उसके बाद ईमेल आईडी आप खुद का भी भर सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद दस नंबर पे आप देखेंगे इंडिविजुअल सिलेक्ट करेंगे, बारह नंबर पे नहीं भरना है। तेरह नंबर पे आप देखेंगे नो इनकम पे क्लिक करेंगे, फोर्टीन को छोड़ देना है। फिफ्टीन पे कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगाया है का नाम भर देना, जैसे कि मैंने जीओसी लगाया, मतलब गेजेटेड ऑफिसर सर्टिफिकेट। आप अगर वोटर कार्ड लगाते हैं तो वोटर कार्ड करके यहाँ पे लिखेंगे। और आइडेंटिटी प्रूफ में भी मैंने जीओसी ही लगाया हूँ, मतलब गेजेटेड ऑफिसर सर्टिफिकेट ही लगाया हूँ। अगर आप वोटर कार्ड देते हैं तो दोनों में वोटर कार्ड, आधार कार्ड देते हो तो आधार कार्ड लिख देना है। बर्थ प्रूफ में मैंने डोमिसाइल को लगाया है, आधार कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस देते हो तो तीनों में सेम ही लिखेंगे, ठीक है। सिक्सटीन नंबर पे एप्लीकेंट का नाम लिखेंगे आप फिर से। उसके बाद यहाँ पे सेल्फ लिखना है। उसके बाद प्लेस में अपना डिस्ट्रिक्ट का नेम लिखना है। उसके बाद एप्लीकेंट यहाँ पे भी एक सिग्नेचर करना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको डेट एंटर कर देना है जिस डेट पे आप सबमिट करेंगे, ठीक है। और एक चीज़ मैंने दिखाना भूल गया, ये पहला पेज, ये सिग्नेचर जो है इसे क्रॉप किया जाता है, तो ध्यान रखें ये जो सिग्नेचर है बीचों बीच होना चाहिए। अब लाइन दिख रहा है, लाइन पे टच नहीं होना चाहिए और फोटो में भी टच नहीं होना चाहिए। और ये जो सिग्नेचर है, ये वाला सिग्नेचर, इसे क्रॉस लगाना है, ठीक है। अगर कस्टमर के पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो क्या करे, कौन सा फॉर्म फिल करे। Domicile certificate government of Assam करके है, ये वाला सर्टिफिकेट आपको खुद से बना लेना है। यहाँ पे एप्लीकेंट का नेम एंटर करेंगे, मतलब लिखेंगे, यहाँ पे फादर्स नेम, यहाँ पे डेट, यहाँ पे मंथ लिखेंगे और यहाँ पे ईयर्स लिखेंगे। बस इतना करके सील लगवा लेना है और सिग्नेचर भी लेना है। किससे, वो आप यहाँ पे देख सकते हो, विलेज हेडमैन और वार्ड मेंबर। अगर आप ग्रामीण अंचल में रहते हो तो गाँव जो होते हैं उनके वहां से भी लेने से होगा, और अगर आप ग्रामीण एरिया में ही रहते हैं तो वार्ड मेंबर से भी आप ले सकते हो। अगर आप रूरल, रूरल में रहते हो तो, अगर आप, आप अर्बन में रहते हो तो आप म्युनिसिपैलिटी ऑफिस से आपको लेना पड़ेगा। ये तो हो गया डोमिसाइल। और एक फॉर्म है जीओसी, ये है जीओसी, आपको ये फॉर्म भी खुद से बनवा लेना है। अगर आपके पास नहीं है तो आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपको ये दोनों फॉर्म आप, आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। जीओसी में क्या करना है, आपको यहाँ पे फोटो लगा देना है और यहाँ पे एप्लीकेंट नेम, फिर फादर्स नेम, फिर एप्लीकेंट नेम, फिर फादर्स नेम, फिर डेट ऑफ बर्थ और फिर आप यहाँ पे अपना कंप्लीट एड्रेस लिखना है। लिखने के बाद आपको गेजेटेड ऑफिसर से स्टाम्प लगाना है और सिग्नेचर भी लेना है गेजेटेड ऑफिसर से, ठीक है, फोटो के साथ भी, और थोड़ा नीचे आपको यहाँ पे भी स्टाम्प और सिग्नेचर ले लेना है, तब जाके ये फॉर्म कंप्लीट होता है। और इन सब फॉर्म को आप ऑनलाइन जब एप्लीकेशन करेंगे इसमें डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। तो ये तो हो गया ऑफलाइन फॉर्म। ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाता है उसका वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे के रखा हूँ, आप वहां से भी देख करके ऑनलाइन अप्लाई देख सकते हो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आया होगा, और अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपकी कमेंट की रिप्लाई जरूर दूंगा। और अगर आपके पास ये दोनों फॉर्म नहीं है तो आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपको ये दोनों फॉर्म सेंड कर दूंगा, ठीक है। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक करके अपने दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे i-tech hindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और प्लीज मेरे टिकटॉक आईडी पर भी फॉलो जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप अगर टिकटॉक में भी मुझे कमेंट करते हो तो भी मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। Thank you for watching, आपका दिन शुभ रहे।